हाय फ्रेंड्स, आज Reet के बारे में एक और न्यूज़ आई है कि Reet की OMR SHEET का पुनर्मूल्यांकन नहीं होगा और नहीं उसकी समीक्षा की जाएगी। लेकिन अगर अभ्यर्थी को कोई क्वेश्चन गलत लगता है तो वह उसके बारे में आपत्ति दर्ज करा सकेंगे। आज के पेपर में न्यूज़ आई है कि Rajasthan अध्यापक पात्रता परीक्षा Reet की उत्तर पुस्तिका का पुनर्मूल्यांकन या पुनरीक्षण नहीं किया जा सकेगा। उत्तर पुस्तिका की समीक्षा का भी कोई प्रावधान नहीं रखा गया है। अलबत्ता अभ्यर्थियों को आंसर की में किसी सवाल के जवाब पर संशय है तो वह आपत्ति दर्ज करा सकते हैं। माध्यमिक शिक्षा बोर्ड Rajasthan की ओर से Reet परीक्षा 11 फरवरी को ली जाएगी। इसके तहत प्रदेश में 25,000 से अधिक अध्यापकों की भर्ती होगी। परीक्षा OMR SHEET पर वस्तुनिष्ठ प्रणाली से होगी और प्रत्येक सवाल के जवाब के लिए चार विकल्प दिए जाएंगे। पुनर्मूल्यांकन या रीटोटलिंग नहीं होगी इस बार। Reet के लिए OMR SHEET का पुनर्मूल्यांकन या समीक्षा का प्रावधान नहीं है, क्योंकि OMR SHEET की एक प्रति अभ्यर्थी के पास भी रहेगी। अभ्यर्थी को अगर किसी सवाल के जवाब पर संशय है तो वह आपत्ति दर्ज करा सकते हैं। पिछली Reet के समय भी शिक्षा बोर्ड ने अभ्यर्थियों के हित में आपत्तियों पर सकारात्मक निर्णय लिया था और क्वेश्चन पहले ही डिलीट कर दिए थे। वैसे भी एक प्रति अभ्यर्थी के पास रहती है। अगर Reet का परिणाम जारी करने से पहले शिक्षा बोर्ड की ओर से परीक्षा की आंसर की जारी की जाएगी और किसी अभ्यर्थी को प्रश्न के सवाल पर संदेह है तो उसे आंसर की जारी होने के बहत्तर घंटों में आपत्ति दर्ज कराने की सहूलियत होगी।